फ्रेंड्स, आंवला हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आज मैं इसके फ़ायदे नहीं बताऊंगी, मैं सीधा आपको रेसिपी बताऊंगी, क्योंकि फ्रेश आंवले हमको हाँ पूरे साल भर नहीं मिल पाते हैं, तो हम लोग sukhe aanwale ka इस्तेमाल करके पूरे साल भर इससे रेसिपीज़ बना सकते हैं। मेरे चैनल पर है ऑलरेडी इसकी बाकी रेसिपीज़। आज मैं बना रही हूँ सूखे आंवले से शरबत, जिससे कि जो कि ठंडी तासीर का होता है, गर्मियों में बहुत फ़ायदे करता है। तो सूखे आंवले हमको ग्रॉसरी शॉप पर आसानी से मिल जाते हैं, या फिर हम जब आंवले का सीज़न होता है उस समय सुखा के रख सकते हैं। तो शरबत बनाने के लिए मैंने, मैं तीन गिलास शरबत बना रही हूँ। शरबत बनाने के लिए मैं लगभग तीन या चार आंवले के बराबर मैं सूखे हुए आंवले ले लूँगी, या आप टेबल स्पून से आप नाप सकते हैं। तीन टेबल स्पून आप इस तरह के आंवले ले लें, रस सहित उसको डालें। आंवला जब मैंने भिगाया था तो पहले धो लिया था, धोने के बाद भिगोया था, जिससे कि उसमें जो रस निकलेगा वो मैं फेंकूँगी नहीं। ये मैं भुना हुआ जीरा डाल रही हूँ और थोड़ा सा मैं इसमें सेंधा नमक डाल दे रही हूँ और चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो। और ये छोटा सा टुकड़ा मैं अदरक डाल दे रही हूँ और भी मैं इसमें इंग्रेडिएंट्स डालूँगी वो बाद में आपको बताऊँगी। तो मैंने इसको बारीक पेस्ट बना लिया है, बारीक पेस्ट नहीं है, थोड़ा लिक्विड ही है, देखिए इस तरह का। और मैं इसमें पानी डालूँगी, पानी डाल के मैं इसे हिला लूँगी, जिससे कि इसको छानना थोड़ा आसान हो जाएगा। यदि ये ठीक होगा तो ये छलनी में छनेगा नहीं, इसलिए मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। आप पानी डाल दीजिए जितना आपको डालना है, जितना शरबत बनाना है। तो अब हम छानेंगे तो ये आसानी से छन जाएगा, क्योंकि मैंने इसमें पानी पतला इसको बनाया हुआ है। इसे छान लेंगे हम। छानने के बाद जो है छलनी में थोड़ा सा आंवले जो अच्छे से छन नहीं पाएगा वो आ जाता है, इसलिए चम्मच से हम लोग इसको अच्छे से दबाते हुए सारा इसका रस निकाल लेंगे। और टेस्टी भी ये काफ़ी होता है, टेस्टी भी है और हेल्दी भी है ये शरबत हमारा। देखिए मैंने छान लिया है इसे हिला के। अभी आप इसको टेस्ट कर लीजिए, जो भी आपको नमक या फिर जो भी आपको कम लगता है इस समय आप इसमें मिला सकते हो। मैं इसमें पानी, क्योंकि मैंने तीन गिलास बनाना था इसलिए तीन गिलास के हिसाब से मैंने इसमें पानी और ऐड कर दिया है। और अब मैं इसमें अभी मैं नींबू इसमें डालूँगी। मैंने एक थोड़ा सा बड़े साइज़ का नींबू डाला है जिसमें कि काफ़ी सारा रस है। आपको खट्टा अधिक पसंद है तो आप नींबू बढ़ा सकते हो या फिर कम भी कर सकते हो। तो मैं एक पूरा नींबू इसमें डालूँगी और नींबू डाल के मैं इसको टेस्ट करूँगी। और यदि आपको थोड़ा सा इसमें नमक और डालना है या थोड़ा सा मीठा और डालना है तो इस समय आप डाल सकते हो। मीठे के लिए मैं इसमें चीनी मैंने पहले भी ऐड की थी, अभी भी कर रही हूँ। आप यदि इसको इसमें शहद डालें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इसको अच्छे से हम मिला लेंगे।
बहुत ही आसानी से बन जाता है, काफ़ी हेल्दी होता है। हम लोग मार्केट से जो स्क्वैश या कोई भी हम ड्रिंक लेके आते हैं वो हेल्दी नहीं रहते हैं। ये काफ़ी हेल्दी है, आप इसको बना के तीन चार दिन तक आप फ्रिज में इसको स्टोर करके भी रख सकते हो। तो देखिए, बस आप चाहें तो इसमें इसको ठंडा बनाना चाहें अधिक तो इसमें आइस क्यूब्स डाल सकते हो। मैं इसको नॉर्मल ठंडे पानी में बना रही हूँ फ्रिज के। तो इस तरह से हम इसको बना के पी सकते हैं फ्रेंड्स, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए अच्छा है। इससे ठंडी तासीर का है और इसमें कई सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपको पता है। तो इस तरह से आप हेल्दी ये ड्रिंक समर में बना सकते हो। तो आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि अच्छी लगती है शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.